हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
आज दिल्ली में बीजेपी की बैठक में अंतिम तीन चरणों के उम्मीदवारों पर होगा मंथन। टिकट वितरण के मामले में भारतीय जनता पार्टी अव्वल नंबर पर चल रही है। पार्टी ने चार चरणों में उम्मीदवारों के अधिकांश नाम लगभग तय कर घोषित कर दिए हैं। हालांकि भाजपा के सहयोगी दल अपना दल तथा निषाद पार्टी के बीच सीटों का अंतिम फैसला नहीं हो सका है, जिसके चलते दूसरे और तीसरे चरण की कुछ सीटें लटकी हुई हैं। यूपी में अपना दल दो दर्जन से ज्यादा सीटों पर दावा कर रहा है, जबकि निषाद पार्टी सोलह सीटों पर दावा कर रहा है। माना जा रहा है आज की बैठक में इस पर भी अंतिम फैसला हो जाएगा। कल मंगलवार पच्चीस जनवरी से तीसरे चरण की अधिसूचना लागू हो जाएगी और नामांकन प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी। आपको बता दें उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा की सोमवार को अहम बैठक होने जा रही है। इस बैठक में पांचवें, छठे और सातवें चरण के उम्मीदवारों के चयन पर चर्चा होगी। बताया जा रहा है कि कोर ग्रुप की इस बैठक में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह, प्रदेश महामंत्री संगठन सुनील बंसल, उप मुख्यमंत्री केशव मौर्य और डॉक्टर दिनेश शर्मा के साथ ही चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान और सह चुनाव प्रभारी अनुराग ठाकुर शामिल होंगे। इसके बाद जिन नामों पर चर्चा होगी उन्हें पार्टी आलाकमान के सामने रखा जाएगा और इसे अंतिम रूप केंद्रीय चुनाव समिति में दिया जाएगा। यहां तक बताया जा रहा है कि आज होने वाली इस बैठक में सहयोगी दलों को दी जाने वाली सीटों पर भी चर्चा होगी। यूपी चुनाव के लिए आज जिन प्रत्याशियों के नामों पर चर्चा होगी उन्हें पच्चीस जनवरी को केंद्रीय समिति को सौंपा जाएगा। दिल्ली में आज होने वाली बैठक पच्चीस जनवरी तक चलेगी। कोर ग्रुप द्वारा तय उम्मीदवारों की सूची केंद्रीय चुनाव समिति को दी जाएगी और वहां से मंजूरी मिलने के बाद पार्टी इन तीन चरणों के लिए उम्मीदवारों की घोषणा करेगी। इसके साथ ही पहले से चौथे चरण में जिन सीटों पर अभी तक प्रत्याशी तय नहीं किए हैं उन पर भी आज चर्चा की जाएगी। बताया जा रहा है कि दिल्ली में होने वाली बैठक में सहयोगी दलों को दी जाने वाली सीटों पर भी चर्चा की जाएगी। अपना दल और निषाद पार्टी को दी जाने वाली सीटों को फाइनल मुहर लगेगी। इन दोनों ही दलों के नेता दिल्ली में जमे हुए हैं और जल्द से जल्द प्रत्याशियों के नामों का ऐलान करना चाहते हैं। वहीं अपना दल ने रविवार को रामपुर की स्वार सीट पर अपने प्रत्याशी का ऐलान कर दिया है, जबकि अभी तक भाजपा और अपना दल में सीटों का बंटवारा नहीं हुआ है। बता दें कि सहयोगी दलों को दी जा रही सीटों पर भी भाजपा किसी भी कमजोर उम्मीदवार को मैदान में नहीं उतारना चाहती है। जागरूक टीवी की खास रिपोर्ट।